नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan. आज हम आपको ब्राह्मण शब्द को लेकर जो अनेक भ्रांतियाँ फैली हुई हैं उसके बारे में बताएँगे। इनका समाधान करना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि हिंदू समाज की सबसे बड़ी कमजोरी जातिवाद है। ब्राह्मण शब्द को सत्य अर्थ को न समझ पाने के कारण जातिवाद को बढ़ावा मिला है। शंका एक, ब्राह्मण की परिभाषा बताएँ। इसका समाधान है कि पढ़ने पढ़ाने से, चिंतन मनन करने से, ब्रह्मचर्य अनुशासन, सत्य भाषण आदि व्रतों का पालन करने से, परोपकार आदि सत्कर्म करने से, वेद विज्ञान आदि पढ़ने से, कर्तव्य का पालन करने से, दान करने से और आदर्शों के प्रति समर्पित रहने से मनुष्य का यह शरीर ब्राह्मण किया जाता है। शंका नंबर दो, ब्राह्मण जाति है अथवा वर्ण है? ब्राह्मण वर्ण है, जाति नहीं। वर्ण का अर्थ है चयन या चुनना और सामान्यतः शब्द वर्ण भी यही अर्थ रखता है। व्यक्ति अपनी रुचि, योग्यता और कर्म के अनुसार इसका स्वयं वर्ण करता है। इस कारण इसका नाम वर्ण है। वैदिक वर्ण व्यवस्था में चार वर्ण हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ब्राह्मण का कर्म है विधिवत पढ़ना और पढ़ाना, यज्ञ करना और कराना, दान प्राप्त करना और सुपात्रों को दान देना। क्षत्रिय का कर्म है विधिवत पढ़ना, यज्ञ करना, प्रजाओं का पालन पोषण और रक्षा करना, सुपात्रों को दान देना, धन ऐश्वर्य में लिप्त न होकर जितेंद्रिय रहना। वैश्य का कर्म है पशुओं का लालन पोषण, सुपात्रों को दान देना, यज्ञ करना, विधिवत अध्ययन करना, व्यापार करना, धन कमाना, खेती करना। शूद्र का कर्म है सभी चारों वर्णों के व्यक्तित्व को यहाँ पर सेवा या श्रम करना। शूद्र शब्द को मनु अथवा वेद ने कहीं भी अपमानजनक, नीचा अथवा निकृष्ट नहीं माना है। मनु के अनुसार चारों वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एवं शूद्र आर्य हैं। शंका नंबर तीन, मनुष्यों में कितनी जातियाँ हैं? मनुष्यों में केवल एक ही जाति है, वह है मनुष्य, अन्य कोई जाति नहीं है। शंका नंबर चार चार वर्णों का विभाजन का आधार क्या है?
वर्ण बनाने का मुख्य प्रयोजन कर्म विभाजन है। वर्ण विभाजन का आधार व्यक्ति की योग्यता है। आज भी शिक्षा प्राप्ति के उपरांत डॉक्टर, इंजीनियर, वकील आदि बनते हैं। जन्म से कोई भी डॉक्टर, इंजीनियर, वकील नहीं होता। इसे ही वर्ण व्यवस्था कहते हैं। शंका नंबर पाँच, कोई भी ब्राह्मण जन्म से होता है अथवा गुण, कर्म और स्वभाव से होता है? व्यक्ति की योग्यता का निर्धारण शिक्षा प्राप्ति के पश्चात ही होता है, जन्म के आधार पर नहीं होता। किसी भी व्यक्ति के गुण, कर्म और स्वभाव के आधार पर उसके वर्ण का चयन होता है। कोई व्यक्ति अनपढ़ हो और अपने आप को ब्राह्मण कहे तो ये गलत है। मनु का उपदेश इस प्रकार से है, जैसे लकड़ी से बना हाथी और चमड़े का बनाया हुआ हरिण सिर्फ नाम के लिए ही हाथी और हरिण कहे जा सकते हैं, वैसे ही बिना पढ़ा लिखा ब्राह्मण मात्र नाम का ही ब्राह्मण होता है। शंका नंबर छः, क्या ब्राह्मण पिता की संतान केवल इसलिए ब्राह्मण कहलाती है कि उसके पिता ब्राह्मण है? यह भ्रांति है कि ब्राह्मण पिता की संतान इसलिए ब्राह्मण कहलाएगी क्योंकि उसका पिता ब्राह्मण है। जैसे एक डॉक्टर की संतान तभी डॉक्टर कहलाएगी जब वह एमबीबीएस उत्तीर्ण कर लेगा या कर लेगी। जैसे एक इंजीनियर की संतान तभी इंजीनियर कहलाएगी जब वह बीटेक उत्तीर्ण कर लेगा, बिना पढ़े नहीं कहलाएगी। वैसे ही ब्राह्मण एक अर्जित करने जाने वाली पुरानी अवधि है। मनु का उपदेश, माता पिता से उत्पन्न संतति का माता के गर्भ से प्राप्त जन्म साधारण जन्म है। वास्तविक जन्म तो शिक्षा पूर्ण कर लेने के उपरांत ही होता है। शंका नंबर सात, प्राचीन काल में ब्राह्मण बनने के लिए क्या करना पड़ता था? प्राचीन काल में ब्राह्मण बनने के लिए शिक्षित और गुण, गुणवान दोनों ही होना पड़ता है। मनु का उपदेश इस प्रकार से है, वेदों में पारंगत आचार्य द्वारा शिष्य को गायत्री मंत्र की दीक्षा देने के उपरांत ही उसका वास्तविक जन्म होता है, यानी कि वास्तविक रूप में मनुष्य का जन्म होता है। ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य ये तीन वर्ण विद्याधन से दूसरा जन्म प्राप्त करते हैं। विद्याधन न कर पाने वाला शूद्र चौथा वर्ण है। आजकल कुछ लोग केवल इसलिए अपने आप को ब्राह्मण कहकर जाति का अभिमान दिखाते हैं क्योंकि उनके पूर्वज ब्राह्मण थे। यह सरासर गलत है। योग्यता अर्जित किए बिना कोई ब्राह्मण नहीं बन सकता। हमारे प्राचीन ब्राह्मण अपने तप से, अपनी विद्या से, अपने ज्ञान से संपूर्ण संसार का मार्गदर्शन करते थे। इसलिए हमारे आर्यवर्त देश विश्व गुरु था।
शंका नंबर आठ, ब्राह्मण को श्रेष्ठ क्यों मानते हैं? ब्राह्मण एक गुणवाचक कर्म है। समाज का सबसे ज्ञानी, बुद्धिमान, शिक्षित समाज का मार्गदर्शक कर, मार्गदर्शन करने वाला है। त्यागी, तपस्वी व्यक्ति ही ब्राह्मण कहलाते हैं। इसलिए ब्राह्मण वर्ण श्रेष्ठ है। वैदिक विचारधारा में ब्राह्मण को अगर सबसे अधिक सम्मान दिया गया है तो ब्राह्मण को सबसे अधिक गलती करने पर दंड भी दिया गया है। एक ही अपराध के लिए शूद्र को सबसे दंड कम दंड, वैश्य को दो गुना, क्षत्रिय को तीन गुना और ब्राह्मण को सोलह या एक सौ अट्ठाईस गुना दंड मिलता है। जी हाँ। क्या शुद्ध ब्राह्मण और ब्राह्मण शूद्र बन सकता है? ब्राह्मण शूद्र आदि वर्ण क्योंकि गुण, कर्म और स्वभाव के आधार पर विभाजित है, इसलिए इनमें परिवर्तन संभव है। कोई भी व्यक्ति जन्म से ब्राह्मण नहीं होता, अपितु शिक्षा प्राप्ति के पश्चात उसके वर्ण का निर्धारण होता है। ब्राह्मण शुद्ध बन सकता है और शूद्र शूद्र ब्राह्मण हो ब्राह्मण हो सकता है, इसलिए क्षत्रिय और वैश्य भी अपने वर्ण बदल सकते हैं। शरीर और मन से शुद्ध पवित्र रहने वाला, उत्कृष्ट लोगों के सानिध्य में रहने वाला, मधुर भाषी, अहंकार से रहित, अपने से उत्कृष्ट वर्ण वालों की सेवा करने वाला शूद्र भी उत्तम ब्राह्मण जन्म और द्विज वर्ण को प्राप्त कर लेता है। जो मनुष्य नित्य प्रातः और साय ईश्वर आराधना नहीं करता, उसको शूद्र समझा जाना चाहिए। जब तक व्यक्ति वेदों की शिक्षाओं में दीक्षित नहीं होता, वह शूद्र के समान ही है। ब्राह्मण वर्णस्थ व्यक्ति श्रेष्ठ, अति श्रेष्ठ व्यक्तियों का संग करते हुए और नीच नीचतर व्यक्तियों का संग छोड़कर अधिक श्रेष्ठ बनता जाता है। इसके विपरीत आचरण से पतित होकर वह शूद्र बन जाता है। तो इसी के साथ मैं लूँगी अनुमति और जाते जाते कहूँगी, पानी बचाइए, सबको सिखाइए, पेड़ लगाइए, सबको सिखाइए। नमस्कार।